तो दोस्ता आज बात करते हैं आलफा 6400 फ्रम सोनी जिहां कल ही सोनी ने लांच कर दिया है आलफा 6400 आलफा कही या फिर ये 6400 भी कह सकते हैं जो कि बेरी पॉपलर मॉडल से ये 6300 आइं ये 6500 इन दोनों के बीच में अभी ये 6400 बैटता है इसमें कुछ फीचर्स जो है वो similar to the a6300 जो previous old model है और कुछ फीचर्स जो है वो a6500 से लिया गया है और कुछ फीचर्स जो है वो आलफा 9 जो कि सोनी का sports oriented full frame camera है वहाँ से यहाँ पर लिया गया है तो ऐसे धेर सरे interesting features है सोनी आलफा 6400 में तो जानते हैं नया क्या है और क्यों यह best value for money camera हो सकता है तो इसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो subscribe करना न भूले और वैसे like और share करेंगे तो हमारे चैनल को जरूर support होगा तो चले जानते हैं क्या का नया है अलफा 6400 में और क्यों यह best value for money package हो सकता है कोई भी वीडियोग्राफर्स या फिर कोई भी फोटोग्राफर्स के लिए तो सबसे पहले अलफा 6400 में APS size का sensor जो है और उसमें 24.2 effective megapixel निकाल सकते हैं capture कर सकते हैं pictures को एक बात ध्यान रखना है कि around 3.2 aspect ratio में capture होगा pictures मतलब कि side में black bars होंगे अगर आप 24.2 megapixel में capture कर रहे हैं तो यह चीज़ ध्यान में रखना चाहिए usually देखे 4.2 aspect ratio रहता है commonly otherwise 16.9 aspect ratio रहता है तब जाकर अगर आप monitor पर देखेंगे तो full screen दिखेगा लेकिन क्यूंकि 24.2 megapixel है तो image size में crop करना पड़ेगा तो 3.2 aspect ratio में picture साएंगे लेकिन अगर आप videos निकालेंगे तो 16.9 aspect ratio में बहुत बढ़िया quality image quality जो है मिलता है video निकालते बग तो यह एक advantage भी यहाँ पर है तो alpha 6400 में ऐसे धेर सारे features and options है जो एक professional video camera में होता है जैसे कि zebra function हो या फिर focus speaking हो मतलब कि अगर आप focus कर रहे हैं तो वहाँ पर display करेगा कि कहाँ पर actual में focus हो रहा है तो ऐसे आप very interesting and very very accurately आप focus बना सकते हैं आपको पता चलेगा कि कहाँ पर exactly focus हुआ है images हो या फिर video भी हो तो ऐसे focus speaking option को use कर सकते हैं zebra function मतलब कि वहाँ पर shadows and highlights के लिए आपको जरूर मदद करेगा कि कहाँ पर overblown है highlights हो या फिर shadows कहाँ पर darker ज्यादा है तो आप इस चीज को histogram पर अच्छी तरह से देखकर आप capture कर सकते हैं वीडियो को professional की तरह तो ऐसे सारे tools मिलते हैं इसके साथ नया जो है hlg function मतलब कि hlg profile मिलता है hybrid log camera जो कहते हैं वह वाला profile दे रहा है अभी sony alpha 64 में यह usually ज्यादा महेंगा cameras में जो s log हम कहते हैं मतलब कि जितना information रहता है scene में वह सारा information capture करना यह इसको separate से log करके देते हैं कोई भी alteration कोई भी modification नहीं होगा जो sensor देख रहा है वही capture करेगा और जब आप वह एडिट करेंगे footage को तब जाकर आपको बहुत ही अच्छा graded image मिलेगा जो भी capture करते हैं वैसा ही करते हैं ungraded profile जो कहते हैं मतलब कि जो sensor देख रहा है वही वीडियो लेकर अगर आप edit करेंगे तो धेर सारा information जो है उसको कैसे आपको एक look चाहिए cinema style की तरह या फिर कैसे आपको look चाहिए basically वैसे आप बना सकते हैं without losing any information तो एक बहुत बड़ा advantage होता है तो यह आपको option alpha 6400 में मिल रहा है अभी तो ऐसे सरे अगर features देखेंगे तो very compelling package हो सकता है एंड जैसे की connectivity related हो वो सारा चीज कवर कर लिया है sony ने Wi-Fi हो या फिर NFC हो या फिर Bluetooth हो एप से pair करना हो यह सारा चीज आपको मिल जाएगा और इसका battery life जो है around the 410 shots आना चाहिए अगर आप एक बार full 100% चार्ज करेंगे battery तो 410 shots for a compact mirrorless camera I think बहुत बढ़िया है तो improve भी किया है इन्होंने क्योंकि कुछ issues थे battery life का alpha 6300 में हो या फिर alpha 6500 में हो तो I think that's a plus point there as well considering the size of the camera तो 4K भी है इसमें oversampled footage रहता है 4K Ultra HD पर 30 frames per second 24 frames per second में capture होता है और अगर आप 1080p निकालेंगे तो 120 frames per second निकाल सकते है मतलब कि slow motion footage भी आप बना सकते है 120 frames per second तो इतना भी super slow नहीं लेकिन फिर भी considering the price and the features it has to offer बहुत अच्छा package है और वैसे ही जो नया feature है वो autofocus system है कह रहा है कि अभी world's fastest autofocus है इसमें with AI powered मतलब कि artificial intelligence से अगर आप कुछ animals का हो कुछ persons का हो निकाल रहा है तो अपने आप detect करेगा उसका eye कहां पर है तो exactly वहां पर आपको focus मिलना चाहिए क्योंकि अगर आई पर focus रहेगा image में तो automatically सारा वहां का जो portion है वो full focus में रहेगा तो वैसे help होगा अगर आप एक अमेचर फोटोग्राफर है तो भी वैसे बड़िया features है और वह वाला जो आटोफोकस सिस्टम है alpha 9 से लिया गया है जो कि sports oriented camera है मतलब कि आप समझ सकते है परी पास्ट आटोफोकस सिस्टम तो definitely रहेगा कैसे implement किया है यह तो मैं खुद टेस्स नहीं किया हूं इसके वज़े से मैं बता नहीं सकता लेकिन जो कह रहे है Sony तो बहुत बढ़िया होना चाहिए तो यह एक नया चीज है जो premium camera से कुछ features यहां पर भी लिया गया है या फिर आप अपना चो भी ऐसे रखकर वीडियोस बनाते हो तो आपके लिए flip screen मिलता है हाला कि articulated LCD screen नहीं लेकिन फिर भी flip screen जो touchscreen है 3 इंच का तो basically पहले क्या था आलफा 6300-6500 में ऐसे उपर नीचे कर सकते थे बस लेकिन अभी क्या कर सकते है आप फुल फ्लिप कर सकते है थोड़ा weird mechanism है क्योंकि आसानी से ऐसे flip नहीं कर सकते है थोड़ा निकाल के जो frame रहता है उसको ऐसे पलटना पड़ता है तो यह थोड़ा 1000 डॉलर्स पर इन्होंने MRP रखा है मतलब कि 900 डॉलर्स पर बॉड़ी ओनली एंड अगर आप जो किट लेंगे आराउंड 1200 डॉलर्स तक पड़ेगा आपको मतलब की जब इंडिया में लांच करेंगे तो आइधिंक इट विल बी आराउंड 65,000 रूपीज तो इन सारे फीचर्स को देखने के बाद 65,000 रूपीज देना एक कैमरा के लिए I think considering the compact factor जो है इतने सारे professional फीचर्स मिलता है आपको with very good image quality क्योंकि एक अल्रेड़ी popular models है अल्फा 6500 और 6300 ऐसा नहीं की flop हुआ है तो इसके वज़े से यह सारे चीज अगर हम देख रहे हैं तो एक very good buy हो सकता है इवन दो थोड़ा premium price है लेकिन फिर भी देखे इसके alternatives जो है Panasonic G9 है वो भी 4K निकालता है बहुत सरे अच्छे फीचर्स है उसमें भी similar features मिलते हैं आपको लेकिन DSLR जैसा है वो थोड़ा बड़ा camera compact नहीं and other brands का option consider करेंगे तो Canon का Nikon का mirrorless camera अगर लेंगे तो Canon M50 है वो भी एक hit-to-eye model अगर आप continuous auto focus अच्छा वाला देख रहे है तो I think Canon M50 अच्छा camera है but considering इतने सारे features and compact factor जो है आलफा 6400 would be a great buy तो देखते है टेस्ट करते है अगर आप चाहते हो कि मैं review करूँ इस camera का तो नीचे comment section में जरूर बताईए अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर अव्यवाद बाइबाए